Assalamu alaikum dear learners and welcome in this video which is about the part-time and home-based entrepreneurship. आपके पास दो अप्रोचेज हैं। एक अप्रोच तो है फुल टाइम Entrepreneurship की, और फुल टाइम Entrepreneurship का मतलब ये है कि आप और कोई और काम नहीं कर रहे हैं, आप एक फुल टाइम एंटरप्रेन्योर हैं। आपने या तो अपना वेंचर क्रिएट करना है, या आप अपना फैमिली बिजनेस ज्वाइन करने लगे हैं, या आपने अपनी फ्रेंचाइज ओपन की हुई है, या कोई एग्जिस्टिंग बिजनेस बाय कर रहे हैं, और यही आपका मेन ऑक्यूपेशन है। अब फुल टाइम Entrepreneurship के वही सारे चैलेंजेस हैं, वही सारे इश्यूज हैं जो हम डिस्कस कर चुके हैं। यानी इसमें रिस्क भी होगा, इसमें टाइम भी आपका बहुत ज़्यादा लगेगा, आप बहुत स्ट्रेस भी ले रहे होंगे अपने बिजनेस का, और चूँकि ये आपका मेन ऑक्यूपेशन है इसलिए आपका मेन सोर्स ऑफ इनकम भी होगा। सेकेंड ऑप्शन है Part-time Entrepreneurship की, और Part-time Entrepreneurship का मतलब ये है कि एक ऐसा इंडिविजुअल जिसने अपना बिजनेस शुरू किया हुआ है, बट उसका बिजनेस यानी उसका जो वेंचर है, it's not the main source of income, यानी उसका मेन ऑक्यूपेशन Entrepreneurship नहीं है। Part-time Entrepreneurship भी ऑल अराउंड the world काफ़ी अटेंशन गेन कर रही है, because बहुत ज़्यादा लोग Part-time entrepreneurs बन रहे हैं। Part-time Entrepreneurship सुनने में तो बहुत अच्छा लगता है कि आप जॉब भी कर रहे हैं और अपने बिजनेस को भी आप you know देख रहे हैं, बट Part-time Entrepreneurship भी बहुत चैलेंजिंग है और उसकी भी बहुत सी कंसिडरेशंस होती हैं जो आपने अपने जहन में रखनी है। फॉर एग्जाम्पल, आपको सबसे पहले ये सोचना है कि आप Part-time एंटरप्रेन्योर बनना ही क्यों चाहते हैं। क्या आपकी कोई फाइनेंशियल प्रॉब्लम है? यानी मिसाल के तौर पर आप जहाँ जॉब करते हैं वहाँ आपकी जो इनकम आ रही है वो सफिशेंट नहीं है, आपको as an additional source of income you know आप अपना वेंचर क्रिएट करना चाह रहे हैं या अपना बिजनेस आपने स्टार्ट किया हुआ है। या फिर कोई आपके नॉन फाइनेंशियल मोटिव्स हैं, मिसाल के तौर पर रिस्क मैनेज करना चाह रहे हैं। जॉब आपने रखी हुई है अपने पास जहाँ से इनकम आ रही है, लेकिन साथ साथ अपना बिजनेस आइडिया डेवलप कर रहे हैं। जब वो मेच्योर हो जाएगा आप बिजनेस छोड़ेंगे और फुल टाइम एंटरप्रेन्योर बन जाएंगे। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़, and that is a social pressure. बाज़ औक़ात आप जिस सोसाइटी में मूव कर रहे होते हैं उसके कुछ सोशल प्रेशर्स होते हैं, ग्रुप प्रेशर्स होते हैं जो आप लेना शुरू कर देते हैं। मिसाल के तौर पे आपके बच्चे बहुत अच्छे स्कूल में जा रहे हों, आपके पास घर बड़ा हो, गाड़ी अच्छी हो, तो इसलिए आप उन सोशल प्रेशर्स को लेते हुए एडिशनल इनकम के बारे में सोचना शुरू कर देते हैं। सो एडिशनल इनकम में अगर आप कहीं जॉब कर रहे हैं तो Part-time में आप सोचना शुरू करते हैं कि आप क्यों ना अपना कोई काम शुरू कर दें। लेकिन इस सारे मामले के अंदर आपने याद रखना है आप बर्नआउट का शिकार हो सकते हैं, और बर्नआउट का मतलब यह है कि आप काम करते हुए इतने थक जाते हैं कि एट the end आप सब चीज़ें छोड़ देते हैं। आपकी जॉब कमिटमेंट्स हैं, आपके बिजनेस की भी कमिटमेंट्स हैं, और दोनों कमिटमेंट्स इतनी स्ट्रेसफुल हो सकती हैं कि at the end of the day ना आपसे अच्छे तरीके से जॉब हो, ना आपसे अच्छे तरीके से बिजनेस चलाया जा सके।
उसके बाद ओवर कमिटमेंट। एम्प्लॉयर ने आपसे परफॉर्मेंस मांगनी है, आपका टाइम मांगना है क्योंकि वो आपको पे कर रहा है। बिजनेस आपसे अलग टाइम मांग रहा है, आपसे अलग वो तमाम की तमाम फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल कमिटमेंट्स मांग रहा है जो आपने इन्वेस्ट करनी है बिजनेस को चलाने के लिए। सो, ये जो ओवर कमिटमेंट है इससे आपकी सोशल लाइफ काफ़ी हद तक मुतासर हो सकती है। और फिर उसके बाद एट the end याद रखिएगा आपको दोनों रिस्क मैनेज करने पड़ेंगे। जॉब के अपने रिस्क होते हैं, बिजनेसेस के अपने रिस्क होते हैं, और आप टाइम मैनेजमेंट और रिस्क मैनेजमेंट में you know जगल करते रहेंगे। अब आ जाते हैं Home Based Entrepreneurship के बारे में, जो ज़्यादातर रूरल एरियाज़ में देखी जाती है। Home Based Entrepreneurship ज़्यादातर या तो इसको माइक्रो, बल्कि बहुत से लोग इसको नैनो बिजनेस कहते हैं, बहुत ही छोटा बिजनेस, और ये ज़्यादातर स्किल बेस्ड ही होता है। Home Based Entrepreneur बेसिकली कौन होते हैं? Home Based Entrepreneurs वो होते हैं जो अपने घर के अंदर ही अपना काम कर रहे हों, यानी in other words a business whose primary office is in the owner's home, उसको हम Home Based Entrepreneurs कहते हैं। और मैंने आपको पहले ही बताया कि ये रूरल एरियाज़ में सबसे ज़्यादा देखा जाता है। ज़्यादातर ख़वातीन जो हैं वो Home Based Entrepreneurs होती हैं, वो अपने घरों में काम ले आती हैं, छोटा सा उन्होंने अपना मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाया होता है, वहीं पे काम हो रहा होता है, और फिर उसके बाद वो अपनी प्रोडक्ट्स को या अपने काम को बाहर जाके किसी और के हाथ बेच रही होती हैं। Home based entrepreneurship irrespective of a very small size, इसके भी अपने कुछ कंसर्न्स होते हैं, जिनमें तो सबसे पहली मुश्किल यही होती है कि Home Based Entrepreneurs को एक तो एक्सेस टू द फाइनेंस जो है उसमें बहुत प्रॉब्लम्स आती हैं, क्योंकि आपका बिजनेस बहुत छोटा होता है, घर के अंदर होता है, सो इसीलिए बहुत से फाइनेंस के जो इंस्टीट्यूशन है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, वो आपको लोन देने से कतरा रहे होते हैं, क्योंकि आपको वो एक मेच्योर एंटरप्रेन्योर के तौर पे, एक मेच्योर बिजनेस के तौर पे नहीं देख रहे होते। दूसरा जो प्रॉब्लम आ जाता है that is the scale up issue. आप Home Based Entrepreneur हैं, एक घर के अंदर एक छोटा सा कमरा या छोटा सा कोना जो है उसको आपने डिक्लेयर किया हुआ है कि यहीं पर मेरा जो भी प्रोडक्शन हो रही है वो यहीं पर हो गई। अब आपके पास ऑर्डर ज़्यादा आना शुरू हो जाते हैं, माल आपके पास ज़्यादा आना शुरू हो गया है। सो आप चाहें भी अगर कि आप अपने बिजनेस को एक्सपैंड करें, फैलाएं, ज़्यादा you know production करें, तो इशू ये होता है कि घर बाज़ औक़ात इतना छोटा होता है कि आप अपने बिज़नेस को बढ़ा नहीं सकते, स्केल अप के इश्यूज आ जाते हैं। तीसरी इंपॉर्टेंट बात, जो कि बिज़नेस घर में है और घर बिज़नेस के साथ है, इसलिए ख़वातीन को ख़ास तौर पे वर्क लाइफ बैलेंस के बहुत ज़्यादा इश्यूज आना शुरू हो जाते हैं। चीज़ें ब्लर हो जाती हैं, आपका बिज़नेस और आपका घर अलग नहीं रहता। टाइम कभी आप बिज़नेस को ज़्यादा दे रही हैं, कभी बिज़नेस की तरफ तवज्जो कम है तो घर की तरफ तवज्जो बहुत ज़्यादा हो गई है, जिसकी वजह से क्वालिटी सफ़र करती है।
So home based entrepreneurship जो हम रूरल एरियाज़ में देखते हैं, जो ज़्यादातर ख़वातीन होती हैं, हम समझते हैं कि चूँकि वो बहुत छोटे साइज़ का एक बिज़नेस है इसलिए उसके कोई इश्यूज़ नहीं होंगे, उनके भी अपने इश्यूज़ होते हैं। आप भी होम बेस्ड एंटरप्रेन्योर बन सकते हैं, ख़ास तौर पे अगर आप एक हुनरमंद इंसान हैं। So this is all about part-time entrepreneurship and home-based entrepreneurship. See you in the next video.